फ्रेंड्स, मैं CA Puneet Jain आपका स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज की वीडियो आपके लिए जीएसटी में काफी इंपॉर्टेंट है। जीएसटी में एक नया जजमेंट आया है और ये जजमेंट एसएससी के फेवर में आया है और इसमें GST Notice को लेकर काफी बड़ी रिलीफ दी गई है। अब इसमें पूरा वीडियो पूरा आप ध्यान से देखिएगा, आपके कुछ ऐसे पॉइंट्स होंगे जो कि सिमिलर होंगे कि काफी केसेस में जो है इस टाइप के GST Notice ISSUE किए गए हैं। ये जो नोटिस है सेक्शन 73 में आया है, पेटिशनर ने यहाँ पर रिक्वेस्ट फाइल की है। पहली बात तो यह है कि एक ऐसा पॉइंट जो कि ज़्यादातर केस में यूनिक होगा वो आपको यहाँ से मिलेगा, तो आप जब रिप्लाई कर रहे होंगे उसमें भी आपकी हेल्प हो जाएगी, या फिर जब आप अपील करने जाएंगे वहां पर भी ये पॉइंट आपका वर्क करेगा। ठीक है, तो यहाँ पर पेटिशनर ने रिक्वेस्ट किया है सेक्शन 73 में जो आया है नोटिस, उसको उसके अगेंस्ट में जो डिमांड क्रिएट हुई है उसको क्वेस्ट करने के लिए रिक्वेस्ट की है। ऑनरेबल कोर्ट ने फैक्ट्स को कंसिडर भी किया है। फैक्ट को कंसिडर करने का जो पॉइंट है वो सेपरेट है, पहले समझिएगा केस क्या था। पेटिशनर ने सबमिट किया कि उन्होंने जो है अपना जीएसटी का जो क्रेडिट है वो गलत क्लेम कर लिया, मतलब उन्होंने आईजीएसटी क्लेम कर लिया क्रेडिट एज ए, जबकि उनको सीजीएसटी या जीएसटी करना था। तो अभी रिसेंटली जो कि हमने काफी सारे ऐसे नोटिस देखे हैं जहां पर ये गलती हो गई है, क्योंकि स्टार्टिंग में जीएसटी आया था तो उस टाइम पर पोर्टल पर ये चीजें नहीं थी। जैसे अब तो टू बी के बेस पर ऑटोमेटिकली आता है, लेकिन स्टार्टिंग में नहीं थी। तो यहाँ पर पेटिशनर का कहना है कि सर हमारे से जो है जेन्युइन मिस्टेक हो गई है। दूसरा सबसे बड़ा पॉइंट क्या है कि ITC जो है अभी भी इनके लेजर में रखा हुआ है, यहाँ पर जो है जेन्युइन मिस्टेक हो गई है। दूसरा उन्होंने ये भी सबमिट किया कि अभी भी जो अमाउंट का क्रेडिट का है वो अभी भी हमारे लेजर में जो है अवेलेबल है। पेटिशनर ने कहा कि जो अथॉरिटीज है उन्होंने जो है जो शोकॉज नोटिस भेजा था तो हमने उस वाले शोकॉज को नोटिस का रिप्लाई भी किया हुआ है। He further submits that the impugned order does not record any findings on the said reply. उन्होंने कहा कि जब ऑर्डर पास हुआ है तो उसमें जो हमने रिप्लाई सबमिट किया था उनको वहां पर उन्होंने कंसिडर नहीं किया जो भी हमने चीजें वहां पर सबमिट की थी, और even advert to the reply, और उन्होंने ना ही ये कहा कि आपके रिप्लाई में ये चीज मिस है या ये चीज गलत है। It's merely state that the reply was not found comprehensive. उन्होंने यहाँ पर ये वर्ड लिखा कि जो आपका रिप्लाई है वो कॉम्प्रिहेंसिव नहीं है। It is notice that the order dated this record that, अब यहाँ पर जो है एक्सट्रैक्ट लिया गया है नोटिस का, वो ध्यान से समझिएगा। नोटिस आया उसके बाद जो ऑर्डर पास हुआ है उसमें क्या पॉइंट्स लिखे प्रॉपर ऑफिसर ने। उन्होंने कहा कि since no payment has been made within thirty days, notice में लिखा होगा कि तीस दिन के अंदर पेमेंट करनी है, ऑर्डर में लिखा कि आपने जो है तीस दिन के अंदर पेमेंट नहीं की। Therefore on the basis of documents available with the department, कि हमारे पास जो डॉक्यूमेंट अवेलेबल है और जो हमारे पास इंफॉर्मेशन अवेलेबल है, तो यहाँ पर जो है उसके बेस पर उन्होंने डिमांड कंफर्म कर दी। Further the observation in the impugned order dated this is not sustainable for the reasons that the reply filed by petitioner is a detailed reply. उन्होंने कहा कि जी हमने तो डिटेल रिप्लाई सबमिट किया था, उन्होंने उस पर कहा है कि आपका जो डिटेल रिप्लाई है वो डिटेल नहीं है। Proper officer had to at least consider the reply on merits and then form an opinion. कम से कम जो है प्रॉपर ऑफिसर को वो चीज़ें कंसिडर करना भी जरूरी है। uh, कोई एक्सप्लेनेशन जो कि सफिशिएंट नहीं थी वो उनसे आप फर्दर ले लेनी चाहिए थी। He merely held that since no payment has been made within thirty days, और इसीलिए उन्होंने जो है ऑर्डर पास कर दिया। और यहाँ पर ये भी ऐसा लगता है कि जो मैटर है वो प्रॉपरली तरीके से जो है कंसिडर नहीं किया गया, मतलब जो रिप्लाई सबमिट किया है उसको तो उन्होंने चेक ही नहीं किया, इसीलिए जो इम्पंज ऑर्डर है उसको यहाँ पर जो है ऑनरेबल कोर्ट ने सेट असाइड कर दिया, क्वेश कर दिया। और उसके बाद जो है ये मैटर जो है रेमिट बैक किया गया है प्रॉपर ऑफिसर को कि उसको री एजुकेट करें, जो भी शोकॉज नोटिस के अगेंस्ट में इन्होंने रिप्लाई सबमिट किया है वो भी कंसिडर करें और उसके साथ साथ इनको अपॉर्चुनिटी भी प्रोवाइड करें पर्सनल हियरिंग के लिए। Request of the learned senior counsel for the petitioner, we permit the petitioner to file additional reply. उन्होंने इसके साथ साथ ये भी कह दिया कि सर हमें कुछ एडिशनल रिप्लाई भी सबमिट करने हैं, तो हमें वन वीक का टाइम और दिया जाए। The challenge to the subject notification raised by the petitioner is left open. इसमें यहाँ पर ये भी चीजें हैं जो कि नोटिफिकेशन आई थी रिसेंटली जिसमें डेट को एक्सटेंड किया गया था, वो अभी ओपन है, उसके रिगार्डिंग यहाँ पर जजमेंट नहीं दिया गया। तो यहाँ पर आपको इस चीज में रिलीफ मिलेगी कि अगर आपका एक आईटीसी दूसरे आईटीसी से आपने क्रेडिट ले लिया या एडजस्टमेंट हो गई है गलती से, तो भी कंसिडरेबल है जब तक कि कोई टैक्स इवेजन या कोई सप्रेशन जो है निकल कर नहीं आता है, तब तक जो है डिमांड आपके अगेंस्ट में नहीं आ सकती है। एक तरीके से यहाँ पर जो है ऑनरेबल कोर्ट ने इस चीज को कंसिडर किया कि जो रिप्लाई सबमिट किए जा रहे हैं उसको प्रॉपर ऑफिसर ने कंसिडर ही नहीं किया हुआ है, तो इसीलिए यहाँ पर जो एसएससी के फेवर में डिसीजन आया है इसको आप यूज कर सकते हैं। यहाँ पर जो क्रेडिट मिसमैच का आपका नोटिस आया होगा या फिर आपका ऑर्डर पास हो गया होगा डिमांड ऑर्डर, उसमें ये लिखा होगा कि आपका रिप्लाई जो है प्रॉपर नहीं है या आपने रिप्लाई सबमिट किया है वो सेटिस्फैक्ट्री नहीं है, तो मतलब काफ़ी सारे ऐसे वर्ड्स हो सकते हैं, जरूरी नहीं है सिमिलर वर्ड्स हो, तो आप यूज कर सकते हैं। ये था लेटेस्ट जजमेंट। इसी टाइप के काफ़ी सारे वीडियोज मेरे यूट्यूब चैनल पर अवेलेबल हैं, इसमें income tax, GST filing, registration process के काफ़ी सारे वीडियोज हैं। चैनल का जो पर्पज है फुल्ली एजुकेशनल है, तो आप चैनल को सब्सक्राइब करें ना करें, वीडियो जरूर देखें। ये वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच।